हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सभी। तो बच्चों आज हम exercise 6.4 का क्वेश्चन नंबर 8 करने वाले हैं। इसको ध्यान से करना। देखो क्वेश्चन नंबर 8 में क्या बोल रहा है कि कोई गार्डनर है जिसके पास 1000 प्लांट्स हैं और वो इन प्लांट्स को इन सच अ वे में प्लांट करना चाहता है कि rows and number of columns remains same. तो मीन्स वो ये, अ, इसको इस तरह से प्लांट करना चाहता है कि मान लो ये हमारे पास कुछ, ये हमारा गार्डन है, सपोज कर लो ये हमारे पास गार्डन है। वो कह रहा है कि जितनी उसके पास रोज़ हैं उतने ही कॉलम्स होने चाहिए। तो अगर हम 1 2 3 4 इसकी रोज़ लेते हैं तो वो बोलता है कि उसकी जो कॉलम्स हैं वो भी कितनी होंगी, 4 ही होंगी। मीन्स एक्स रोज़, अगर 4 कॉलम, 4 रोज़ हैं और 4 कॉलम हैं, तो बेटा यहाँ पे हमारे पास अगर हम काउंट करें तो टोटल कितने प्लांट्स लगेंगे, 16 प्लांट्स लगेंगे, नहीं लगेंगे। अगर हमारे पास इसी तरह से 5 रोज़ होती तो हमें कॉलम भी कितने लेने पड़ते, 5। तो उस केस में भी हमारे पास बेटा जो नंबर ऑफ़ प्लांट्स इसमें वो ला सकता है वो कितने लगते हैं, 25। अब उसी तरह से अगर मान लो ये हमारे पास 6 रोज़ होती तो कॉलम्स को भी कितना होना पड़ता, 6 होना पड़ता। तो उस केस में हमारे पास कितने लगते, 36। मतलब कि जो नंबर ऑफ़ प्लांट्स लगेंगे या तो वो 16 होंगे या तो 25 होंगे या तो 36 होंगे। अगर 7 हो जाती रोज़ और कॉलम तो 79 लगते। तो that means जो हमारे पास ये नंबर ऑफ़ प्लांट्स लगने वाले हैं वो नंबर ऑफ़ प्लांट्स जो नंबर आएगा वो क्या होगा, एक परफेक्ट स्क्वायर होगा, नहीं होगा। तो that means जो भी हमारे पास नंबर ऑफ़ प्लांट्स आएंगे बेटा वो क्या होगा, हमारे पास ऑलवेज एक, अ, जो है परफेक्ट स्क्वायर होगा। अब जैसे मान लो उसने 10 रोज़ ले ली और 10 यहाँ से कॉलम्स हैं उसके पास, अगर 10 रोज़ 10 कॉलम है तो टोटल प्लांट्स कितने लगेंगे, 10 इंटू टेन हंड्रेड लगेंगे। तो इसी के लिए जो हमारे पास नंबर ऑफ़ प्लांट्स लगेंगे वो क्या होंगे, हमेशा ही हमारे पास एक परफेक्ट स्क्वायर होंगे। बट देखो बच्चा यहाँ पे हमारे पास 1000 है और इसके पीछे 3 ज़ीरोज़ लगी हुई हैं, तो ये तो हमारे पास अभी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। बट हमें ये मालूम है कि अगर हमारे पास कोई एक नंबर है तो उस अगर वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो हम, अ, उसमें कुछ प्लस या माइनस करके उसको परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, अब इसमें से देखते हैं, क्योंकि उसके पास बेटा प्लांट्स कितने 1000, तो हम कुछ ऐड कर कर तो बना नहीं सकते, क्योंकि उसको प्लांट्स ही अगर 1000 है, इससे ज़्यादा तो वो है ही नहीं उसके पास, तो ज़्यादा तो कहाँ से लेगा। तो हम क्या करेंगे, इसमें से वो नंबर ढूंढेंगे कि जब उसमें से हम ये माइनस कर दें तो वो क्या बन जाए, एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो देखो ये हमारे पास थाउजेंड है और ये हमने कर ली उसकी पेयरिंग, तो ये जाएगा अब थ्री थ्री इज़ द नाइन, तो यहाँ पर बच जाएगा हमारे पास हंड्रेड। तो थ्री का डबल करेंगे बच्चों वो सिक्स, तो अब हमें लेस वाला लेना है, तो यहाँ पर देखो सिक्स वन ही आएगा। अगर हम टू ले लेते हैं तो वो उससे बड़ा हो जाएगा, बट हमें लेस वाला चाहिए तो हम ये लेंगे। तो ये हो गया हमारे पास। तो अब की बार हमारे पास आ जाएगा इसमें माइनस करके टेन में से वन गया नाइन, तो यहाँ पर नाइन में सिक्स गए थर्टी नाइन। तो दैट मीन्स थाउजेंड में से अगर हम थर्टी नाइन को क्या कर दें, सब्ट्रैक्ट कर दें, तो हमारे पास बच्चा बचेगा टेन में से नाइन गया वन, नाइन में से थ्री गए सिक्स, नाइन सिक्सटी वन। तो दैट मीन्स उसके पास उसको क्या करना पड़ेगा, जो उसके पास नंबर ऑफ रोज़ हैं वो कितनी लेनी पड़ेंगी उसको, मतलब कि टोटल नंबर ऑफ प्लांट्स वो कितने लगा सकता है, नाइन सिक्सटी वन लगा सकता है। अगर इस तरह से वो लगाएगा तो उसको 961 प्लांट्स ही यूज़ होंगे और 39 प्लांट्स हैं वो ऐसे ही रह जाएंगे। तो उसने हमसे ये पूछा है find the minimum number of plants he needs for this. तो उसके लिए उसको कितने प्लांट्स चाहिए, 961 प्लांट्स चाहिए। और अगर हम इसका स्क्वायर रूट को फाइंड आउट कर लें तो हमारे पास आ जाएगा 31। तो इट मीन्स उसको 31 रोज़ चाहिए होंगी और इसी तरह से 31 कॉलम्स चाहिए होंगे जिसमें वो टोटल 961 प्लांट्स हैं वो अपने लगा सकता है। तो बेटा इसी तरह से आपको अच्छे से स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन को समझ कर करने हैं, क्योंकि यही छोटी-छोटी बातें होती हैं जिससे बच्चों आपका जो मैथमेटिक्स है वो क्लियर होगा, स्ट्रॉन्ग होगा। तो बस ऐसे ही आसान चीज़ों से पढ़ते रहिए, ठीक है। चलो अब हम अगले लेक्चर में अगला क्वेश्चन करते हैं।